नमस्कार, GS By nirajsir चैनल में आपका हार्दिक स्वागत है। आज हम आपको उत्तर प्रदेश पुलिस के लिए हिंदी का प्रैक्टिस सेट कराने जा रहे हैं। आप टेंशन ना लें, तनाव ना लें, आपका पेपर बहुत अच्छे से होगा। आप अपने माँ बाप के सपनों को पूरा करेंगे, अपने माता पिता के सपनों को पूरा करेंगे जो आपसे आस लगाए हुए हैं। आप इस वैकेंसी में एक पद अपने लिए भी लेंगे। तो चलिए, हम करा रहे हैं लगातार क्वेश्चन, तमाम सुविधाएं हम दे रहे हैं, आप उन सुविधाओं का आनंद लें और मेहनत करके अपने लिए एक सीट ले लीजिए। तो जो एग्ज़ाम है सत्रह से अठारह तक चार पालियों में उत्तर प्रदेश पुलिस का, उसके लिए लगातार मेहनत कर रहे हैं हम लोग, और आप लोग भी ऐसे मेहनत करते रहिए, आप लोगों का सिलेक्शन अवश्य होगा। ये समझ लीजिए, पढ़ना कभी बेकार नहीं होता है। तो चलिए हम क्वेश्चन देख रहे हैं। मातृणम का संधि विच्छेद क्या है? क्या है मातृणम का संधि विच्छेद क्या है? चलिए देखते हैं मातृणम का संधि विच्छेद क्या है। मातृणम का शुद्ध संधि विच्छेद क्या है? मातृणम का शुद्ध संधि विच्छेद क्या है? मातृणम का शुद्ध संधि विच्छेद क्या है? ऑप्शन ए है मातधन ऋणम, मातृधन ऋणम, मातधन ऋणाम, मातर्धन इड़ाम। तो किस ऑप्शन के साथ जाया जाए आप ही बताएं। तो बी ऑप्शन सही है, मातृधन ऋणम। भाषा विज्ञान की दृष्टि से बड़ा ऊ किस प्रकार का स्वर है? पश्च स्वर है, अग्र स्वर है, अग्र विवृत है, पश्च संवृत्त है। किसके साथ आप जाना चाहेंगे? तो पश्च संवृत्त है। दिए गए शब्दों में से स्त्रीलिंग शब्द कौन सा है? प्रकृति, दुपट्टा, फुलका, हीरा। तो स्त्रीलिंग शब्द कौन सा है, आप किसके साथ जाएंगे? तो ऑप्शन ये क्या है, थ्री ए क्या है, प्रकृति क्या है, स्त्रीलिंग शब्द है। मौसम आज कुछ सुहावना है वाक्य में कौन में सुहावना शब्द किसका परिचायक शब्द है? सुहावना शब्द किसका परिचायक शब्द है? क्रिया विशेषण, विशेष्य, विशेषण, संज्ञा। तो क्या करेंगे? सी विशेषण के साथ जाएंगे। सी ऑप्शन सही है। कौन सा ऑप्शन सही है? सी ऑप्शन सही है, तो हम सी ऑप्शन के साथ जाएंगे। चलिए, निम्नलिखित विकल्पों में से तत्सम शब्द क्या है? क्या है तत्सम शब्द क्या है? नारियल, उपरोक्त, तुरंत, आलस्य। तो आप किस ऑप्शन के साथ जाएंगे? ऑप्शन डी, आलस्य। चलिए नेक्स्ट देखते हैं हम।
श्रृंगार शब्द का तत्सम क्या होगा? ये वाला श्रृंगार, ये श्रृंगार श्रृंगार है, ये श्रृंगार है, ये श्रृंगार है, कौन सा सही होगा? तो आप सी ऑप्शन के साथ जाएंगे, श्रृंगार। का केस का विलोम नीचे दिए गए विकल्पों में से चुनें। कठोर, विवेकी, मधुर, विनम्र। तो इनमें से कौन सा सही है? तो मधुर है। वाक्यांशों के लिए एक सबसे संबंधित कौन सा जोड़ा गलत है जिसका इलाज कठिन हो, दुसाध्य, जो मनुष्य से दूर हो, अमानुषिक, जो खम कम खर्च करने वाला हो, जो कम खर्च करने वाला हो, अव्ययी, जो इतिहास लिखे जाने के युग से पूर्व का हो, प्रागैतिहासिक। तो आप इसमें से किस ऑप्शन के साथ जाएंगे? तो ऑप्शन ए सही है। किस ऑप्शन के साथ जाएंगे? ऑप्शन ए सही है, सॉरी ऑप्शन सी सही है। कौन सा? जो कम खर्च करने वाला हो। तो एट का सी सही होगा। कौन सा सही होगा? एट का सी। कौन सा जोड़ा गलत है इसमें देखना है, सी सही होगा। आखिर एक दिन अत्याचार का भी अंत होता है और अत्याचारी अपने दुष्कर्मों के लिए स्वयं रिक्त स्थान पर मुहावरे का चयन करें। सिर धुनता है, कलेजे पर हाथ रखता है, असमंजस में पड़ जाता है, फूट फूट कर रोता है। तो इसमें से आप क्या करेंगे? तो ए ऑप्शन सही है, सिर धुनता है। बहिर्मुखी शब्द में कौन सा उपसर्ग है? बहि, बहिर, बाहिर, बाहिस। तो कौन सा सही है? बी ऑप्शन सही है, बहिर। अत्याचार का सही संधि विच्छेद क्या होगा? अत्याचार का सही संधि विच्छेद क्या होगा? अतियाधनचार, अतधन आचार, अतिधन आचार, अत्याधनचार। तो क्या होगा? अतिधनाचार ग्यारह का सही सी सही होगा। निर्दय में समास क्या है? कर्मधारय समास, द्वंद्व समास, द्विगु समास और बहुव्रीहि समास। ठीक, तो इसमें में से चारों में से कौन सा सही होगा? तो डी ऑप्शन है, निर्दय में बहुव्रीहि समास होगा। निम्नलिखित में अपने संयुक्त वाक्य का चयन कीजिए। क्या करना है हमें? संयुक्त वाक्य का चयन करना है। किसका चयन करना है? संयुक्त वाक्य का चयन करना है। आप बताएं कि आपकी समस्या क्या है। मैं तुम्हारे साथ व्यापार करना चाहता हूँ। उसने खाना खाया और सो गया। तो और सो गया, दो वाक्यों को जोड़ रहा है, तो यही ऑप्शन सी सही होगा। डी है परिश्रम करके सफलता प्राप्त होगी, ये भी सही नहीं है। दिए गए शब्द के समानार्थी शब्द का चयन करें। द्वार का कर्मठ, कपाट, कपट, सपाट। तो क्या होगा? आप सुनते भी होंगे, कपाट ऑप्शन सही होगा। चलिए क्वेश्चन नंबर पंद्रह देख रहे हैं हम। दिए गए वाक्य का वह भाग ज्ञात करें जिसमें कोई त्रुटि है। यदि कोई त्रुटि नहीं है तो कोई त्रुटि नहीं है, चुने। ठीक, अध्यापक हमसे एक लेख लिखवाया, कोई त्रुटि नहीं है। ठीक, अब क्या करेंगे? जिसमें कोई त्रुटि है, यदि कोई त्रुटि नहीं है तो वाक्य त्रुटि नहीं है, तो क्या आप चुनेंगे इसमें? तो ऑप्शन किसके साथ जाएंगे?
ऑप्शन ए सही है। दिए गए वाक्य में रेखांकित खंड को प्रतिस्थापित करने के लिए सबसे उपयुक्त विकल्प का चयन करें, जिसे प्रतिस्थापित करने की आवश्यकता नहीं है तो विकल्प में किसी बदलाव की आवश्यकता नहीं है का चयन करें। तो चलिए देख रहे हैं हम। किसी भी देश की संपत्ति ऐसे देश में आदर्श विद्यार्थी ही होते हैं। उस देश के आदर्श विद्यार्थी ऐसे देश के आदर्श विद्यार्थी किसी बदलाव की आवश्यकता नहीं है, उस देश में आदर्श विद्यार्थी। ठीक, तो किस ऑप्शन के साथ जाएंगे? तो ऑप्शन ए सही है। वह सममात्रिक छंद जिसके प्रत्येक चरण में चौबीस चौबीस मात्राएं हों तथा प्रत्येक चरण में ग्यारहवीं तेरहवीं मात्रा पर यति हो, कौन सा छंद कहा जाएगा? तो हम ऑप्शन ए में जाएंगे, रोला। क्या? रोला, सोरठा, सवैया, ये सब सही नहीं है, ऑप्शन ए सही है। चलिए क्वेश्चन अट्ठारह कर रहे हैं। दृष्टि राष्ट्रीयता का आधार है, रिक्त स्थान के लिए सही विकल्प का चयन करें। धर्मनिरपेक्ष, धर्मसम्मत, धर्म सापेक्ष, धर्मानुसार। तो किस ऑप्शन के साथ इसमें जाना चाहेंगे हम? ये धर्मनिरपेक्ष के साथ जान, जाना चाहेंगे। नीचे दिए गए अपठित गद्यांश को पढ़कर पूछे गए प्रश्नों में से उन्नीस से तेईस के उपयुक्त उत्तर का विकल्प चुनिए। चलिए इसे रीड कर लें पहले हम। मानव के मर्म स्थल में परोपकार और त्याग जैसे सद्गुणों की जागृति तभी हो पाती है जब वह अपने तुच्छ भौतिक जीवन को नगण्य समझकर उत्साह उमंग के साथ दूसरों की सेवा शुश्रूषा तथा सत्कार करता है। यह कठोर सत्य है कि हम भौतिक रूप में इस संसार में सीमित अवधि तक ही रहेंगे। हमारी मृत्यु के बाद हमारे निकट संबंधी मित्र बंधु बांधव तो जीवन भर हमारे लिए शोकाकुल और प्रेमाकुल भी नहीं होंगे। दुख मिश्रित इस निर्बल भावना पर विजय पाने के लिए तब हमारे अंतर्मन में एक विचार उठता है कि क्यों ना हम अपने सत्कर्मों और सद्गुणों का प्रकाश फैलाकर सदा के लिए अमर हो जाएं। सेवक प्रवृत्ति अपनाकर हम ऐसा अवश्य कर सकते हैं। अपने निस्वार्थ व्यक्तित्व और परहित कर्मों के बल पर हमेशा के लिए मानवीय जीवन हेतु उत्प्रेरणा बन सकते हैं। मनुष्य जीवन को सद्गति प्रदान करने के लिए यह विचार नया नहीं है। ऐसे विचार सज्जन मनुष्य के अंतर्मन में सदा उठते रहते हैं तथा इन्हें अपनाकर वे दुनिया में अमर भी हो गए। इस धरा पर अस्थायी रूप में नहीं रहने पर भी ऐसे परहितकारी कालांतर तक पूजे जाते रहेंगे। मनुष्य जीवन की सर्वश्रेष्ठ शिक्षा यही है। यही सीख कर मनुष्य का जीवन आनंदमय और समृद्धशाली हो जाता है। यदि इस प्रकार मानव जीवन उन्नत होता है तो यह संपूर्ण संसार स्वर्गिक विस्तार ग्रहण कर लेगा। किसी भी मानव को आध्यात्मिक आध्यात्मिकता का जो अंतिम ज्ञान मिलेगा वह भी यही शिक्षा देगा कि धर्म कर्म का उद्देश्य सत्कर्मों और सद्गुणों की ज्योति फैलाना है। निस्वार्थ शब्द का उपयुक्त विपरीत शब्द क्या है? निस्वार्थ का विपरीत अर्थ क्या होगा? ठीक, इसका विपरीत क्या होगा? तो चलिए देखते हैं निस्वार्थ का विपरीत क्या होगा। तो निस्वार्थ का विपरीत क्या होगा? परार्थी, परोपकारी, स्वार्थी, स्वार्थ। ऑप्शन डी सही है। गद्यांश में प्रयुक्त आध्यात्मिकता शब्द कितने उपसर्ग प्रत्ययों से बना है? आद का ता आ बड़ा आ ई कता अधिकता आधिकता। किसके साथ आप जाना चाहेंगे? तो ऑप्शन नंबर सी के साथ जाना चाहेंगे, अधिकता। ऐसे परोपकारी लोग सदा पूजे जाते रहेंगे जो धरती पर अस्थायी रूप से नहीं रहे, आनंदमय जीवन जीते रहे। अब पढ़ चुके हैं उसी के अनुसार करना है, अपने मन से हमें नहीं करना है। अमूल्य मानव जीवन में श्रेष्ठ शिक्षक रहे, सेवक प्रवृत्ति अपनाकर परहित करते रहे। तो आप किस ऑप्शन के साथ इसमें जाना चाहेंगे? तो ऑप्शन नंबर डी, सेवक प्रवृत्ति अपनाकर परहित करते रहे, जो अभी हम पढ़े हैं। कठोर सत्य किसे कहा जाता है? भौतिक शरीर की नश्वरता, भावनाओं पर नियंत्रण न कर पाना, निकट संबंधियों का अस्थायी प्रेम, भौतिक संसार की तुच्छता। तो आप किस ऑप्शन के साथ जाएंगे? तो ये ऑप्शन सही है, भौतिक शरीर की नश्वरता। निर्बल भावनाओं पर विजय पाने के लिए, निर्बल भावनाओं पर विजय पाने के लिए क्या किए जाने की आवश्यकता बताई गई है? आप किसके साथ जाना चाहेंगे? ऑप्शन ये है सदा सदा के लिए अमर हो जाना, विजय पाने के लिए योजना बनाना, ऐसी भावनाओं को मन में न आने देना, अच्छे कर्मों से नाम अमर कर लेना। तो ऑप्शन नंबर तेईस का डी सही है। क्या सही है? तेईस का डी के साथ हम जाएंगे। श्रद्धानंद का संधि विच्छेद क्या है? आप किस ऑप्शन के साथ जाना चाहेंगे? चलिए देखते हैं। श्रद्धानंद का संधि विच्छेद क्या है? श्रद्धाधन नंद, श्रद्धाधन आनंद, श्रद्धन धानंद, श्रद्धन आनंद। तो आपको ये भी देखना है कि पहले सार्थक शब्द क्या है। दो शब्द मिलकर सार्थक शब्द बनाते हैं या दो शब्दों को तोड़ा जाए तो दोनों सार्थक हैं। तो क्या है? श्रद्धाधन आनंद, ठीक है, ये सही है। बालक इस पुस्तकालय में पढ़ रहा है, वाक्य में क्रिया क्या है? अरे संयुक्त क्रिया है, सहायक क्रिया है, वाक्य में अकर्मक क्रिया है, कौन सा क्रिया है? तो आप किस ऑप्शन के साथ जाना चाहेंगे? तो इसमें सकर्मक क्रिया है, कर्म के साथ क्रिया है। भाई पुस्तकालय में पढ़ रहा है तो क्या पढ़ेगा? पुस्तक पढ़ेगा और क्या पढ़ेगा, समझ रहे हैं आप ना। ट्वेंटी सिक्स, निम्न में एक देवता का पर्यायवाची नहीं है। निर्जर, त्रिदश, किंकर, गीर्वाण। एक देवता का पर्यायवाची नहीं है। तो आप इसमें से किस के साथ जाएंगे? सी के साथ, किंकर। जो मोच चाहता है वो वो किसके लिए शब्द है? मुमुच्छ, मुमुच्छ, मुर्मुच्छ, ममुच्छ। तो आप किसके साथ जाना चाहेंगे? ये ऑप्शन सही है, मुमुच्छ। सर्प, मेढक, सिंह, घोड़ा, वानर, हाथी आदि के लिए अनेकार्थी शब्द हैं। पशु, शिव।
हरि, कपिस। तो आप किसके साथ इसमें से जाना चाहेंगे? तो हरि ऑप्शन सही है, सी। निम्नलिखित में वर्तमान काल का उदाहरण क्या है? उसने पढ़ा था, ये तो बीत गया, वह पुस्तक पढ़ेगा, ये तो आएगा, वह जाता है, वह खेल रहा था, ये भी बीत गया, तो ये सही है, सी ऑप्शन सही है। सही विकल्प का चयन करें जो शुद्ध है। सही विकल्प का चयन करें जो शुद्ध वाक्य। वह सारी रात भर पढ़ता रहा, वह सारी रात पढ़ता रहा, रात भर पढ़ता रहा, पढ़ता रहा वह सारी रात भर। तो इसमें में से कौन सा ऑप्शन सही है? आप किस ऑप्शन के साथ जाना चाहेंगे? तो चलिए देखते हैं। वह सारी रात पढ़ता रहा, किस ऑप्शन के साथ हमें जाना है? वह सारी रात पढ़ता रहा और वह सारी रात भर पढ़ता रहा, ये ऑप्शन है। बी है वह सारी रात पढ़ता रहा, तो वह सारी रात पढ़ता रहा, ऑप्शन बी सही होगा। हथियार डाल देने मुहावरे का सही अर्थ क्या होगा? मात्र कल्पना करते रहना, हथियार गिरा देना, हथियार उठा लेना, हार मान लेना। क्या है? हार मान लेना। मात्र कल्पना करते रहना, हथियार गिरा देना, हथियार उठा लेना, हार मान लेना। तो कौन सा ऑप्शन सही होगा इसमें? ऑप्शन नंबर डी सही होगा, हार मान लेना। इनमें से कौन सा जोड़ा सही है? प्रिय प्रवास, हरियोध, सांध्यगीत, प्रसाद, आंसू, निराला, साकेत, तुलसीदास। चिरजीवो जोरि जुरे क्यों न स्नेह गंभीर, को घटिए वृषभानुजा वे हल धर के वीर में कौन सा अलंकार है? ठीक है, वक्रोक्ति अलंकार, यमक अलंकार, श्लेष अलंकार, अनुप्रास अलंकार। तो यहाँ पे क्या अर्थ है? श्लेष अलंकार है। क्या है? एक शब्द के कई अर्थ होते हैं, तो कौन सा अलंकार होता है? श्लेष अलंकार होता है। तो यहाँ पे श्लेष अलंकार, श्लेष मतलब क्या है? चिपकना। तो एक में मतलब जैसे दो अर्थ चिपके हैं। निम्नलिखित शब्दों में से एक वर्तनी शुद्ध है, आभ्यंतरिक, अत्याधिक, निरोग, निरपराध। कौन सा वर्तनी इसमें शुद्ध है? शुद्ध को चुनना है, तो निरपराध इसमें सही है। निम्नलिखित में कौन सा अव्यय का भेद नहीं है? संबंध बोधक, विस्मयादि बोधक, परिमाण बोधक, क्रिया विशेषण। इसमें से कौन सा सही नहीं है? ऑप्शन नंबर सी परिमाण बोधक। सुख दुख के बीच लगने वाला चिन्ह क्या है? सुख दुख के बीच लगने वाला निर्देश चिन्ह, योजक चिन्ह, विवरण चिन्ह, अपूर्ण विराम। क्या सा, कौन सा है? तो ये योजक चिन्ह है। ये प्रत्यय किस शब्द में नहीं है? तेली, चमेली, रेती, खेती। ठीक, तो किसमें बड़ी ई प्रत्यय नहीं है? तो देखिए, अगर चमेली में चमेल कहेंगे तो अच्छा लगेगा, नहीं तो इसे चमेली में ई प्रत्यय नहीं है। ठीक है, तो ये प्रैक्टिस सेट पूरा हुआ। फिर हम अगले वीडियो में मिलेंगे, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत और आपके उज्जवल भविष्य का कामना करते हैं। ईश्वर करें कि आप लोग सफल हों।